दोस्तों आज है Sensex की एक्सपायरी, तो हम Sensex की एक्सपायरी यहाँ ट्रेड कर रहे हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं अभी seventy seven thousand six hundred से ऊपर यहाँ चल रहा है, ठीक है। तो अच्छा खासा ऊपर है, पॉजिटिव है। अगर आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ पर देखिए ओपन हुआ था 349 पे और सेवेंटी सेवेंटी फोर का इसने हाई लगा दिया है, ठीक है। एक बार चार्ट को ओपन होने देते हैं दोस्तों, मार्केट खुला और फिर ये ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है। अभी देखेंगे तो ये देखिए वन डे का चार्ट है, इसमें चार्ट को चेंज करते हैं। इसे हमने तीन मिनट के चार्ट पर कर लिया। आप ये देखिए पहली कैंडल बनी थी, उसके बाद लगातार यहाँ से ऊपर गया। अभी देखिए सस्टेन कर, अभी फिलहाल थोड़ा सस्टेन यहाँ कर रहा है, फिलहाल पॉजिटिव ट्रेंड है बिल्कुल। तो यहाँ हमने पुट को शॉर्ट किया हुआ है, यहाँ पे हमने 217 के भाव पे seventy seven thousand four hundred का पुट यहाँ शॉर्ट किया है और यहाँ स्टॉप लॉस भी दोस्तों लगाया हुआ है, ठीक है। तो स्टिक स्टॉप लॉस लगाया, देखते हैं दोस्तों क्या होता है। फिलहाल यहाँ पे हम छोटे मोटे प्रॉफिट में यहाँ चल रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हमने पुट को इसलिए शॉर्ट किया क्योंकि मुझे यहाँ पॉजिटिव लग रहा है, तो इसलिए पुट को यहाँ शॉर्ट किया है। और अगर मार्जिन की बात करें दोस्तों, यहाँ जो हमारा मार्जिन लगा है लगभग बहुत ज़्यादा मार्जिन लग रहा है, अब 98,000 के आसपास का मार्जिन लगा है केवल दो लॉट को सेल करने में, क्योंकि हमने एक बहुत दूर का पुट यहाँ बाय किया हुआ, जबकि उसके भी प्राइस काफ़ी ज़्यादा है। तो आज प्रीमियम थोड़े बढ़े हुए हैं, थोड़ा वोलेटाइल ज़्यादा है आज Sensex, ठीक है। दोस्तों नौ बजकर छप्पन मिनट हुए हैं, तो आप यहाँ देख सकते हैं seventy seven thousand five hundred के आसपास चल रहा है और यहाँ हमारा जो लॉस है वो बढ़कर पच्चीस सौ रुपये के आसपास यहाँ हो चुका है। दोस्तों दो स्टॉप लॉस हमारे लगातार यहाँ हिट हो गए हैं। देखिए कितना वॉलेटाइल है, जबकि बड़ा स्टॉप लॉस लगाया था, केवल दो लॉट में ट्राई कर रहे हैं हम और वहाँ हमारे यहाँ लॉस हो गए हैं। लंबे लंबे स्टॉप लॉस है। ये देखिए वीक देख रहे हैं कितने नीचे गया है और फिर ये ऊपर की तरफ आया, तो बहुत ज़्यादा हो रहा है यहाँ पे। अगर हम और यहाँ शॉर्ट करते हैं इसी भाव पे, तो शॉर्ट करते हैं, री एंट्री ले रहे हैं हम। ये अब फंड थोड़ा कम पड़ रहा है, तो यहाँ पे हम पहले से एग्जिट करते हैं। जो हमने seventy five thousand eight hundred का पुट बाय किया हुआ है, पहले हम इसे एग्जिट करेंगे, थोड़े पास का पुट लेंगे ताकि हमारा मार्जिन कम हो जाए। तो यहाँ पे हम ऐड कर लेते हैं सेवेंटी सिक्स हंड्रेड का पुट, ठीक है। तो ये हमने ऐड कर लिया। तो अभी सत्रह रुपये के भाव पे चल रहा है, तो हम इसे बाय कर लेते हैं दो लॉट में, सॉरी बाय करना है, यहाँ से बाय करेंगे। तो ये हमने बाय कर लिया। अब दोस्तों हम सेल करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम सेल करते हैं दो लॉट में, और ये हमने कर दिया। तो दोस्तों ये हमारा बाय हो चुका है, सॉरी सेल हो चुका है, ठीक है। तो जो हमने पास का पुट बाय किया फिर सेल किया, तो हमारा मार्जिन आ गया यहाँ पर। स्टॉप लॉस लगा लेते पहले, तो Sensex जो है बहुत ही वॉलेटाइल है, यहाँ पर बड़े बड़े स्टॉप लॉस हिट हो चुके हैं और हम लॉस में हैं। अब पता नहीं जो देखिए हमने अभी भी स्टॉप लॉस लगा दिया है, देखते हैं क्या होता है। थोड़ा कम का ही स्टॉप लॉस लगाया बट ये बिल्कुल हिट हो सकता है। जैसे जैसे देखिए ऊपर की तरफ तो निकल रहा है, पर ये नीचे जो स्पाइक्स आई हैं तो वहाँ हमारे स्टॉप लॉस हिट हो गए हैं। ये देखिए ऊपर की तरफ तो निकल रहा है यहाँ पाँच मिनट के चार्ट पर बिल्कुल। कोई नहीं, अभी देखिए बाईस सौ तेईस सौ रुपये के आसपास का लॉस है फिलहाल दोस्तों, हम यहाँ वेट करें। दो बजकर सोलह मिनट हुए हैं तो आप यहाँ देख सकते हैं सेवेंटी एट थाउजेंड एट हंड्रेड के आसपास दोस्तों चल रहा है। जो हमें यहाँ लॉस हो रहा था दोस्तों, जो हमारा लॉस था वो बढ़ के चार हज़ार तक जा चुका था, बट हम रिकवर किया है अच्छा खासा। फिलहाल अभी चार सौ रुपये के लॉस में है दोस्तों। जो है मार्केट क्लोज हो चुका है और आज हमने बहुत Over Trading की है। अगर हम यहाँ देखें तो अभी देखिए क्लोजिंग कहाँ दी है, सेवेंटी नाइन थाउजेंड से ऊपर की क्लोजिंग दोस्तों यहाँ हो चुकी है। अच्छा खासा मार्केट भागा है बट आज हम दोस्तों नहीं कमा पाए क्योंकि जो हमारे स्टार्टिंग में जो लॉस हो गए थे, जो स्पाइक्स आई वहाँ हमारे लॉस हुए। और यहाँ पे भी आप देखेंगे तो अच्छे खासे स्पाइक्स हैं, मतलब हम छोटे स्टॉप लॉस के साथ यहाँ ट्रेड नहीं कर पाए क्योंकि काफ़ी वॉलेटाइल है Sensex. और यहाँ देखेंगे तो देखिए लगातार ऊपर का ट्रेंड है, बिल्कुल सीधा गया है, बट ये आसान लग रहा है, बट यहाँ कमाना बहुत ही हार्ड हुआ आज। वैसे भी Sensex दोस्तों बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल रहता है। अगर हम यहाँ देखेंगे एक प्रीमियम का चार्ट देखते हैं हम, तो चार्ट में आपको दिखाई देगा कि क्या वॉलेटाइल रहता है, कितनी स्पाइक्स आती हैं, मतलब ये डबल बहुत ही जल्दी डबल भी हो जाता है। यहाँ देखते हैं, देखते हैं, देखिए थोड़ा छोटा करता हूँ। अगर आप यहाँ देखेंगे ये देखिए दो सौ बीस तक गया था, दो सौ दस, उसके बाद सात सौ, मतलब आप तीन गुना तो यहाँ ही हो गया। देखिए ये देखिए कितनी कितनी लंबी लंबी स्पाइक्स हैं यहाँ पर, आपको ये छोटी लग रही है बट जब आप मैं यहाँ पोजीशन में था मतलब डबल का स्टॉप लॉस खा गया मेरा यहाँ पे। ये देखिए चालीस, पंद्रह से चालीस, दो मिनट में एक ही कैंडल मतलब आपका डबल का तो स्टॉप लॉस खा जाएगी। ये देखिए यहाँ पर एक सौ दस कहाँ से गया, चालीस से एक सौ दस, हद होती है, मतलब चालीस से अस्सी पे स्टॉप लॉस, तीस से चालीस पॉइंट का अगर स्टॉप लॉस बिल्कुल नहीं चलेगा यहाँ पे। देखिए ऊपर तक गया चार सौ पच्चीस तक, कहाँ गया था नीचे, जो हम प्रॉफिट में थे, फिर अचानक ऊपर गया वहाँ लॉस हो गया। तो ये जो स्पाइक्स हैं इसने आज बिल्कुल लॉस में हमें कन्वर्ट कर दिया। यहाँ भी देखेंगे तो देखिए टू फिफ्टी गया है साढ़े पाँच सौ। तो ये स्पाइक्स हैं तो यहाँ आप क्या ही कर लेंगे, ठीक है। बट ये देखिए वन थाउजेंड तक सात सौ से, तो बट कोई नहीं, हमने जो क्लोज़ किया है वन थाउजेंड में क्लोज़ किया है। बट दोस्तों आज अगर हम देखेंगे तो यहाँ हमारा जो Brokerage है बहुत ज़्यादा हो चुका है। देखिए वन थाउजेंड के आसपास ही हमारा Brokerage है, तो नो प्रॉफिट नो लॉस के जोन में अभी हम यहाँ पर, तो ना ही कुछ खाया ना ही कुछ कमाया, तो सब कुछ बराबर हो गया आज के लिए। बट कोई नहीं, लॉस नहीं हुआ। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।